व्यापकता, क्या ये एक दूसरे की पूरक हैं या फिर नहीं? मौजूदा वक्त में राष्ट्रवाद क्या भिन्न है पहले के मुकाबले, और समय-समय पर क्या सरकारें अपने हिसाब से राष्ट्रवाद को परिवर्तित करती रहती हैं? इसी विषय को लेकर हम आगे बढ़ेंगे। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए डॉक्टर संबित पात्रा, तेज तर्रार नेता, राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, कन्हैया कुमार, कांग्रेस पार्टी के नए नवेले नेता, अपनी वाक्पटुता के लिए जाने जाते हैं। हमारे साथ हार्दिक पटेल मौजूद हैं जो कि कार्यकारी अध्यक्ष हैं कांग्रेस गुजरात के, और साकेत बहुगुणा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से। आप चारों का बहुत स्वागत है इस मंच पर। सबसे पहले डॉक्टर संबित पात्रा, शुरुआत आपसे ही करते हुए, चूंकि मौजूदा सरकार पर बार-बार ये आरोप लगे हैं कि राष्ट्रवाद को अपने हिसाब से ये सरकार परिभाषित करती है, जबरन थोपने की कोशिश करती है लोगों के ऊपर, और इस विषय को लेकर विपक्षियों के निशाने पर भी आप रहते हैं। संबित पात्रा के लिए राष्ट्रवाद की अवधारणा क्या है?
देखिए चित्रा जी, पहले तो आपको नमस्कार, पूरे पैनल को नमस्कार। मैं देख रहा हूँ विक्रम संपत जी बैठे हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे चर्चा हो रही है, राष्ट्रवाद, देश हित। मैं इसको पॉलिटिक्स में तो ले जाऊंगा धीरे धीरे, क्योंकि पॉलिटिक्स तो अल्टीमेटली होना ही है। उससे पहले थोड़ा ब्रॉड पर्सपेक्टिव में डिस्कस करते हैं। देश और राष्ट्र, ये दोनों शब्द पर्यायवाची नहीं है, भिन्न भिन्न है। देश की बाउंड्री होती है, देश की एक अर्थनीति होती है, देश में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, देश का प्रधानमंत्री होता है, देश की अपनी एक छवि होती है, देश का एक आर्मी होता है। दिस इज कंट्री, देश। राष्ट्र एक सोच होता है, उसकी बाउंड्री नहीं होती है। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, गंगा। गंगा को आप अगर देश के नजरिए से देखें तो गंगा एक नदी है, उसकी धाराएं हैं, उसके तट हैं, वो कहीं से उद्गम होती है और कहीं समा जाती है। ये गंगा अगर देश के नजर से देखी जाए तो नदी है, अगर राष्ट्र के नजर से देखा जाए तो गंगा मां है। गंगा एक सोच है, वो जननी है, वो भागीरथी है, वो सिरसरी है, वो गंगा है, वो राष्ट्र है। इसलिए राष्ट्र को बांधा नहीं जा सकता है। राष्ट्र व्यापक है, राष्ट्र बिंदु है किंतु वो सिंधु है, राष्ट्र हिंदू है, राष्ट्र मत है, राष्ट्र व्योम है। इसलिए राष्ट्र को लेकर दो मत कभी नहीं हो सकते हैं। मेरे विचार अच्छे हैं तो मेरे लिए मेरा राष्ट्र मेरी मां है, मेरे विचार में कहीं खोट है तो मेरे लिए मेरा राष्ट्र मां नहीं हो सकता।
राष्ट्रवाद क्या है?
राष्ट्र को मां मानना, राष्ट्र को जननी मानना, राष्ट्र ने मुझे जन्म दिया है और इस कारण से ये जीवन राष्ट्र के चरणों पे समर्पित है। राष्ट्र के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं, राष्ट्र के लिए मैं बलिदान दे सकता हूं, यही राष्ट्रवाद है।
कन्हैया, अब आपके पास आते हुए, बीजेपी के राष्ट्रवाद से आप लोगों को इतनी दिक्कत क्यों है? और इसी से जुड़ा हुआ ये सवाल भी कि लेफ्ट में आप ज्यादा राष्ट्रवादी थे या कांग्रेस पार्टी में आकर वो राष्ट्रवाद और ज्यादा बढ़ गया है?
सबसे पहले चित्रा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आज तक का धन्यवाद कि उन्होंने इस कार्यक्रम के लिए बुलाया है। आपके सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत, बहुत धन्यवाद। आ, मैं समझता हूँ कि आपने दो सवाल पूछे हैं एक सवाल में। पहला सवाल आपने पूछा है कि आपको बीजेपी के राष्ट्रवाद से क्या दिक्कत है। मुझे बीजेपी के राष्ट्रवाद से दिक्कत नहीं है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये देश है, ये राष्ट्र है, इसको आप नेशन कहिए, कंट्री कहिए, ये आपकी इच्छा है। लेकिन ये जो देश है, ये राष्ट्र है, ये देश के संविधान से चलेगा। संविधान क्या है? संविधान एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। उस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब देश आज़ाद हुआ तो 1950 में जब संविधान लागू हुआ और आज देश के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी की जयंती है, आज खुदीराम बोस की जयंती है। आप देखिए कि तमाम अलग-अलग धाराओं के लोग अंग्रेजों से लड़ करके 200 साल की जो गुलामी थी उसको समाप्त कराया, देश आज़ाद हुआ। और संबित जी बोल रहे हैं, संबित जी की पार्टी के एक युवा तेज तर्रार नेता ने कहा कि आज़ादी लीज पर है निन्यानवे साल की। तो ये ना आज़ादी को मानते हैं ना देश के संविधान को मानते हैं। तो कोई भी राष्ट्र जिस नियम कानून से चलेगा उसकी जो पुस्तिका है वो इस देश का संविधान है। और इस देश का संविधान कहता है कि इस देश में रहने वाले तमाम जाति और धर्म के लोग इस देश के नागरिक हैं और उनके लिए कुछ कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं, उनका कुछ अधिकार निर्धारित किया गया है।
ठीक है,
हमारा मानना है कि राष्ट्र का नाम लेकर के ये अपना व्यक्तिगत जेब भरते हैं। कैसे? टीवी पे आकर के रोज राष्ट्र राष्ट्र करते हैं, लेकिन अभी इनको आईटीडीसी का चेयरमैन बना दिया गया है। तो इनका राष्ट्रवाद दरअसल व्यक्तिवाद है और इस व्यक्तिवाद से मुझे दिक्कत है।
जवाब दीजिए संबित जी।
हम समूहवाद में भरोसा करते हैं, हम कलेक्टिव अंडरस्टैंडिंग में बिलीव करते हैं और इसीलिए हम कहते हैं कि यह देश सब लोगों के मिलने से बनेगा, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, दलित हो, ब्राह्मण हो, काला हो, गोरा हो, महिला हो, पुरुष हो। इससे देश बनता है, इससे राष्ट्र बनता है और इसकी परिभाषा इस देश के संविधान में है।
ठीक है,
और उस संविधान से इतर कोई भी व्यक्ति, चाहे वो Sambit Patra हो या इस देश के प्रधानमंत्री हो, उनके खिलाफ हम डट करके खड़ा होंगे। या हमको जेल में डाल दें, लेकिन सही को सही और गलत को गलत कहेंगे।
ठीक है, Sambit Patra जी, Sambit Patra जी,
ये हमारी समझदारी है।
पहली बात है, मुझे लगता है व्यक्तिगत करने की आवश्यकता नहीं है, चूंकि एक स्लाइड रिमार्क है, व्यक्तिगत रिमार्क है, मैं कह देता हूं इस पे। यस, मैं आईटीडीसी का चेयरमैन बना हूं और मैं बता दूं, मैं यहाँ पैनल में बैठे सभी लोगों का सम्मान करता हूं, सभी पढ़े लिखे हैं।
ये तो डॉक्टर है ना, ये कौन सा कोहिनूर है
सर, मैं बीच में नहीं बोल रहा था, ये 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 इस प्रकार से
एक बार
कि इनको
नहीं,
उनकी बात हो जाए।
टूरिज्म डिपार्टमेंट का चेयरमैन बना
इस प्र, ये इस प्रकार
ठीक है, एक बार उनकी
दिया गया है?
से नहीं, इस प्रकार से, इस
बात हो जाए।
पारासीटामोल के बारे में इनको बताना
प्रकार से नहीं,
Kanhaiya Kumar जी प्लीज।
चाहिए ना। कोरोना का थर्ड वेव ना, अब अब थर्ड वेव आने
इस प्र, कोई बात नहीं।
ठीक है, एक बार उनकी बात हो जाए फिर आप बोलिएगा।
वाला है, थर्ड वेव। ये डॉक्टर हैं, एमबीबीएस हैं, इससे पहले इनको ओएनजीसी का डायरेक्टर बना गया था।
ठीक है, हम एक बड़े मंच पर बैठे हुए हैं, प्लीज।
चलिए, एक
ठीक है
ऐसी क्या
सेकंड, एक
कन्हैया जी
काबिलियत है आपकी साहब?
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
प्लीज।
ऐसा कौन सा मेरिट है आपका?
ठीक है, वो बता रहे हैं, आप
एक सेकंड,
आपको
सुनिए।
एक सेकंड।
कैसे आईटीडीसी का
वो बता रहे हैं, आप सुन लीजिए,
एक सेकेंड
चेयरमैन बना दिया गया है?
ठीक है।
एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड।
जवाब तो सुनिए, आपने सवाल खड़े किए हैं।
देखिए, नहीं,
नहीं नहीं, चित्रा जी
Kanhaiya Kumar ji please
व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं है,
चित,
प्लीज,
ये नीतिगत सवाल है, ये
चित्रा जी चित्रा जी ऐसे
देखिए
नीतिगत सवाल है, ये
नहीं।
ठीक है, नीतिगत
व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं है,
चित्रा जी चित्रा
सवाल का जवाब लेते हैं, ठीक है,
नीतिगत सवाल है, ये सवाल नीतिगत है।
जी चित्रा जी कंट्रोल प्लीज।
नीतिगत सवाल का जवाब तो सुनिए, दो लोग और इंतजार कर रहे हैं।
चित्रा जी चित्रा जी, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हम लोग अपने एजुकेशन का सर्टिफिकेट यहाँ पर अपने व्यवहार से दें।
Sambit Patra जी,
हम पढ़े लिखे हैं कि नहीं, हम अपने व्यवहार से यहाँ दर्शित प्रदर्शित करें, चिल्लाकर प्रदर्शित करने की कोई आवश्यकता नहीं है। चित्रा जी, मैं कन्हैया जी का भी सब
रोज टीवी में जाकर के चिल्लाते हैं, हुआ हुआ करते हैं और हमको ज्ञान दे रहे हैं कि चिल्ला करके बात नहीं
उनके बाद प्लीज एक
मैं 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 ज्ञान
करें।
बार उनकी बात हो जाए उसके बाद बोलिएगा, ठीक है, प्लीज।
किसी को देने ला, मैं ज्ञान नहीं दे रहा हूं, मगर हम मार्केट प्लेस में बैठ के ये मुर्गा लड़ाने वाला काम नहीं कर रहे हैं। तो शांति से, शांति से प्लीज चित्रा जी,
वाह, क्या बात है, क्या बात है, इनकी रोजी रोटी यही
मुझे लगता
चित्रा जी,
है,
है कन्हैया,
चित्रा जी,
ये रोज जाकर के मुर्गा लड़ते हैं, इसलिए
kanhaiya kumar जी, kanhaiya kumar जी,
चित्रा जी, चित्रा जी,
आईटीडीसी के चेयरमैन बने हैं।
kanhaiya kumar जी प्लीज थोड़ा सा हम एक बड़े मंच पर बैठे हुए हैं, पूरा देश देख रहा है, एक एक करके अपनी बात करेंगे।
इसलिए नहीं, चित्रा जी,
कन्हैया, आप, आप युवा तेज तर्रार नेता हैं, मान लिया मैंने, ठीक है, लेकिन ठीक है, आपने कहा नीतिगत है, मैं जवाब ले रही हूं, ठीक है।
देखिए दिक्कत क्या है ना, ये बोल रहे हैं कि ये व्यक्तिगत टिप्पणी है, ये व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं है, ये एक नीतिगत सवाल है कि आपको चेयरमैन क्यों बनाया गया है।
उधर साकेत और हार्दिक भी बोलना चाह रहे हैं, एक बार इनकी बात पूरी हो जाए,
चित्रा जी, मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, यहाँ कलीपुरी जी बैठी हैं, सुप्रियो जी बैठे हैं, अरुण पुरी जी से भी बात होगी मेरी। देखिए, हमने एक, हम एक पार्टी हैं, हम यहाँ पर कोई कॉलेज यूनियन की लड़ाई लड़ने नहीं आए हैं। मैं एक बहुत बड़े चैनल में बैठा हूँ, सम्मान के साथ बैठा हूँ और मेरी इच्छा है कि सम्मान के साथ बात की जाए। मैं अरुण पुरी जी से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप एक बहुत बड़े चैनल के मालिक हैं, इस प्रकार से स्ट्रीट फाइट करने के लिए ना बुलाया करें। We are not, we are not cocks and bulls की हम आके स्ट्रीट पे लड़े।
ठीक है, अपनी बात अब वो नहीं बोलेंगे, आप उत्तर दे दीजिए, ठीक है,
मैं उत्तर दे रहा हूं, मैं शां-, शांति से उत्तर दूंगा, मैं लड़ूंगा नहीं। हम पढ़े लिखे लोग हैं। देखिए, आपने कहा आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, मैं बल-, बता दूं, मैं आईटीडीसी का चेयरमैन बना, मेरे से पहले शंकर सिंह वघेला थे गुजरात के, मैं उनसे ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ। मैंने एमबीबीएस किया, मैंने एमएस किया, मैंने एमआरसीएस किया लंदन से, उसके बाद मैंने यूपीएससी क्वालिफाई की, नाइनटीन्थ रैंक थी मेरी ऑल इंडिया में। अगर ये पढ़ा लिखा नहीं है, ये क्वालिफिकेशन नहीं है, सोनिया गांधी क्या पढ़ी लिखी है? Is she qualified to be the Prime Minister of India? Is Rahul Gandhi qualified to be the Prime Minister of India? ये डॉक्टरों का आप क्या बेइज्जती करते हैं? आप डॉक्टर, मैं किसी, मुझे किसी ने ट्विटर में कल भेजा कि आपने कोई डोनेशन वाले कॉलेज से, मैं नहीं, ऑल इंडिया मेडिकल मैंने क्वालिफाई करके मेडिसिन किया है। बीस बीस सौ सौ लोग क्वालिफाई करते हैं, उसमें क्वालिफाई।
कहाँ क्लिनिक है आपका?
जस्ट अ सेकंड, कहाँ क्लिनिक है ये मत पूछिए, एक सेकंड रुक जाइए सर,
क्यों नहीं पूछे, आप डॉक्टर हैं।
ठीक है। हम जिस मुद्दे पर बैठे हैं, मुझे लग रहा है कि इधर उधर नहीं जाते हुए प्लीज आप अपनी बात पूरी कर लीजिए।
जस्ट अ सेकंड, नहीं एक सेकंड, मैं सबका, सबका जवाब दूंगा। नहीं, एक बात मैं गुजारिश कर रहा हूं, एक सेकंड, नहीं चुपचाप बैठे हुए हैं तो यहाँ पर लड़ाई नहीं करनी चाहिए प्लीज।
कन्हैया, आपसे भी गुजारिश है प्लीज, अभी दो लोग चुपचाप बैठे हुए हैं,
आप यहाँ क्वालिफिकेशन पे हैं तो मैंने अपने क्वालिफिकेशन को रखा है।
ठीक है,
यूपीएससी का मैं 2000 बैच का नाइनटीन्थ रैंक होल्डर हूं। उस समय यूपीए की सरकार थी, कोई बीजेपी ने मुझे नहीं घुसा दिया था यूपीएससी में। इसलिए ये क्वालिफिकेशन पूछने का यहां पर जो लोग 50-50 साल तक थीसिस करते हैं, हमारे पैसे पे पलते हैं, वो यूपीएससी वालों को पूछेंगे कि तुम्हारी क्वालिफिकेशन क्या है। स्टॉप दैट।
ठीक है,
अब मैं उत्तर पे आता हूं, मैं यहां तू तू मैं, मैं नहीं करने आया हूं।
अरे दूसरे को भी बोलने दीजिए, इनका तो रोज शाम का यही काम है।
Just a second, just a second, just a second, I am not a, I am not a
बस बाकी दो लोगों के
हाँ,
street fighter,
पास भी प्लीज, please
Saket को बोलने
please.
आराम से।
दीजिए, युवा नेता है,
कन्हैया, कन्हैया एंकर मैं हूं,
एक सेकंड, मैं, हाँ, मैं कंप्लीट कर लूं।
थोड़ा
कन्हैया इधर आराम से
मैं, मैं just a
युवा नेताओं को बोलने दीजिए।
प्लीज, आराम से Kanhaiya please.
second, just a second.
थोड़ी सी मर्यादा हम बना के रखें मंच की, और मैं पूरी उम्मीद करूँगी कि दोबारा कम से कम मर्यादा को लेकर मुझे अपनी बात नहीं कहनी पड़ेगी।
देखिए, अब हम विषय, अब हम विषय पे आते हैं।
प्लीज।
देखिए चित्रा जी, यहाँ हम, मैं संबित पात्रा और कन्हैया कुमार विषय नहीं, हम इंडिविजुअल्स हैं। यहाँ विषय है कि क्या मोदी जी देश को अच्छा चला सकते हैं या राहुल गांधी देश को अच्छे से लीड कर सकते हैं।
ये विषय नहीं है, विषय है राष्ट्र और राष्ट्रवाद।
एक सेकंड सर, मैं please just a second sir, Chitra ji
टॉपिक देख लीजिए एक बार, टॉपिक क्या है चित्रा जी, फिर से बता दीजिए।
ठीक है, एक बार उनकी जल्दी से संबित जी आप अपनी बात पूरी कीजिए प्लीज, आराम से आप अपनी बात पूरी कीजिए।
please, मैं बोल सकता हूं क्या? कैसे पूरी करूं? अगर ये इसी प्रकार होता रहेगा तो पूरी कैसे करे?
दो लोग और इंतजार में हैं। हाँ, हार्दिक पटेल भी गुजरात से आए हुए हैं, वो इंतजार कर रहे हैं जी।
देखो यहां पर ये, अरे ठीक है, हार्दिक पटेल तो कम से कम चिल्ला तो नहीं रहे हैं, <laughs> सुन तो लीजिए।
हाँ
देखिए सबसे बड़ी बात है, यहाँ कहा गया कि देश कॉन्स्टिट्यूशन से चलेगा, बिल्कुल सही बात है, संविधान से चलेगा। कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा है कि भारत माता की जय बोलना है, कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं लिखा है कि राष्ट्रवाद क्या होता है, यह डिफाइंड नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में चित्रा जी यह भी नहीं लिखा है कि अगर पिताजी या माताजी के पैरों में दर्द हो तो बेटे को जाके माँ के पैर दबाने चाहिए, या पिताजी को हेडेक हो तो बाम लगा देना चाहिए या डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए, ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है।
ठीक है,
मगर आपकी माँ बीमार पड़ती है तो आप हॉस्पिटल लेके जाते हैं, तो इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशन में राष्ट्रवाद नहीं है, इसलिए भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हम कहेंगे, अगर कहेंगे तो जेल जाएँगे और चक्की भी पीसेंगे, चक्की भी पीसेंगे। और शरजील इमाम कहेगा कि हम आसाम को अलग कर देंगे हिंदुस्तान से, पांच लाख मुसलमान, पांच लाख मुसलमान आएगा और आसाम को और नॉर्थ ईस्ट को हिंदुस्तान से काट देगा।
अब मैं बीच में बोलूंगा। या
ठीक है, बाकी दो लोगों को राष्ट्रवाद पर बोल लेने देते हैं, उसके बाद आएँगे।
अरे किसमें दम है, किसमें, किस, किसमें दम है हिंदुस्तान को काटेगा?
ठीक है संबित जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
गृह मंत्री इतना
या यहाँ तीन सौ, यहाँ
बिल्कुल ठीक है,
निकम्मा है,
तीन सौ तीन सीट पाके हि-, हिंदुस्तान
ठीक है,
गृह मंत्री इतना निकम्मा है
में मो-, ये बीच, बीच में क्यों बैठ,
ठीक है, अब बाकी मेहमानों के
कि 2016 से संबित
बीच में चिल्लाने की
पास चलते हैं। ठीक है,
पात्रा
आवश्यकता नहीं है।
आप दोनों लोगों को मंच में हाईजैक नहीं करने दूँगी।
यही बोले जा रहे हैं।
हार्दिक पटेल जी सीधे आपका पास आते हैं, मैं आऊँगी।
नहीं, पहले इसका जवाब देने दीजिए कि गृह मंत्री इतना निकम्मा है कि 2016 से संबित Patra बोल रहे हैं, वो
उन्हों, एक सेकेंड आराम से please.
गृह
सुन ही
Kanhaiya ji please,
मंत्री अमित शाह
नहीं रहे हैं,
Kanhaiya ji please,
निकम्मा है,
जेल में ही नहीं डाल रहे हैं।
Hardik Patel, हार्दिक पटेल प्लीज, आराम से, अपने कम से कम श-, शब्दों की मर्यादा, आराम से।
मोदी जी निकम्मा है, ये सब बोला जाएगा, ये सब बोला जाएगा। नहीं नहीं, आ, ये गृह मंत्री निकम्मा है, ये क्या शब्द है?
मैं, मैं यहाँ पे मर्यादा सिखाने नहीं बैठी हूँ आप लोगों को, आपको खुद ध्यान में रखना चाहिए।
क्या शब्द है गृह मंत्री निकम्मा है?
ठीक है, आराम से प्लीज, प्लीज आराम से, आराम से।
राहुल गांधी मिल नहीं रहा है, फॉरेन में पड़ा हुआ है, गृह मंत्री निकम्मा है,
संबित जी आपसे भी, कन्हैया, कन्हैया आपसे भी। मैं एक सेकेंड,
मिलना है राहुल गांधी से, मिलवा।
क्यों मिलना है?
Kanhaiya, Kanhaiya ji please, Kanhaiya Kumar ji please,
Bangkok भेजिए उसको, हमको क्या करना है मिलके?
आप कहां थे?
प्लीज, please, दो लोगों को बोलने दीजिए।
आप कहां थे?
कन्हैया जी आप हार्दिक, कन्हैया, कन्हैया कुमार जी,
कोविड के दौरान अस्सी हजार में ऑक्सीजन का सिलेंडर बिक रहा था, सरकार का एक भी हेल्पलाइन काम नहीं कर रहा था, और संबित पात्रा अपना डॉक्टरी
कन्हैया कुमार जी
आप संबित पात्रा की चिंता मत करिए, राहुल गांधी की चिंता करिए, चिंता करिए राहुल गांधी की।
का डिग्री लेकर के कहां गायब हो गए थे, दिखाई नहीं दे रहे थे। हॉस्पिटल में लोगों को बेड नहीं मिल रहा था, लोगों को दवाइयां नहीं मिल रही थी, और ये कहते हैं कि हम डॉक्टर हैं।
राहुल गांधी संभल नहीं रहा है, संबित पात्रा, संबित पात्रा, संबित, इनकी दिक्कत यही है, इनकी सारी लड़ाई संबित पात्रा से है।
डॉक्टर रह करके इन्होंने कितने कोविड के मरीजों का इलाज किया है, पूछिए इनसे, उनसे पूछिए।
ये लड़ नहीं सकते हैं मोदी जी से। संबित पात्रा, संबित पात्रा, संबित पात्रा, सारी लड़ाई संबित पात्रा।
ये कह रहे हैं कि हम डॉक्टर हैं, हम एमबीसीएस, एमबीबीएस हैं, कितने कोरोना के मरीजों का इलाज किए हैं?
राहुल गांधी भी लड़ेंगे संबित पात्रा से, एफआईआर करेंगे, ये भी लड़ेंगे संबित पात्रा से, तो आप प्राइम मिनिस्टर बनेंगे कैसे?
प्लीज, अब इससे आगे बढ़ते हुए प्लीज एक सेकेंड।
अस्सी हजार में, अस्सी हजार में चित्रा जी।
कन्हैया जी आपसे Sambit Patra आपसे भी एक सेकेंड प्लीज, अब थोड़ा शांत रहिए आप लोग, एक सेकेंड सर।
आप बताइए, अस्सी हज़ार में ऑक्सीजन का सिलेंडर मिल रहा था और आप जो है बैंकॉक में घूम रहे थे, बैंकॉक में।
अगर मैं मना कर रही हूं Kanhaiya Kumar जी प्लीज, बाकी दो लोगों की भी बारी आने दीजिए। हार्दिक पटेल जी, राष्ट्र और राष्ट्रवाद के मुद्दे पर हम चर्चा कर रहे हैं, यहाँ पर गर्मा-गर्म बहस हो गई, उससे आगे बढ़ते हुए कांग्रेस पार्टी के लिए, आपके लिए राष्ट्रवाद क्या है? क्या Kanhaiya Kumar जी जो बातें कही हैं आप उससे इत्तेफाक रखते हैं, सहमति है आपकी उस पर?
देखिए, राष्ट्रवाद को मुद्दे पर सभी लोग अपने अपने जहन में इस देश के प्रति मोहब्बत और प्रेम रखते हैं, चाहे सरकार हो या विपक्ष हो। सब लोग एक दूसरों की मदद करके, एक दूसरों को आगे बढ़ा के इस राष्ट्र को मजबूत करने का काम करते हैं। और ये शुरुआत कांग्रेस ने आज़ादी की लड़ाई से शुरुआत की है। हम गुजरात में मान लीजिए कि कोरोना महामारी के दौरान किसी को तकलीफ थी, किसी को ऑक्सीजन की बोतल चाहिए थी, तो हम लोगों ने उनको मदद करने का काम किया। यही राष्ट्रवाद है। और कांग्रेस पार्टी का एक एक कार्यकर्ता, कांग्रेस पार्टी के जितने भी पदाधिकारी हैं, वो इस देश के प्रति अपनी मोहब्बत रखते हैं और इसीलिए हमने इस देश को मजबूत करने के लिए अभी तक की लड़ाई लड़ी है। संबित जी ने जो बात कही उस बात से मैं बिल्कुल अलग मानता हूँ कि सरकार जो भी हो वो सिर्फ गंगा माता पर ही बात नहीं करेगी। सरकार होगी वो देश के 150 करोड़ लोगों पर बात करेगी, वो चाहे किसी भी धर्म के लोग हो, वो चाहे किसी भी प्रदेश के लोग हो। और मेरा ये मानना है कि सरकार की जिम्मेवारी होती है प्रदेश और देश के सभी लोगों का काम करना। आज देश में क्या है, संबित जी पिछले जब से मैं समझता हूँ 5-6 साल से जब भी वो टीवी में आते हैं बोलते हैं, उनकी बात सिर्फ हिंदू मुसलमान और भारत पाकिस्तान तक की सीमित रहती है। कभी उनके मुंह से देश के नौजवानों के लिए, देश के किसानों के लिए, देश की महिलाओं के लिए, देश के गांवों के लिए कभी कोई बात नहीं निकलती। आप बताइए, जब 3 काले कानून इस देश में लागू किए गए तब संबित जी उसके फायदे गिना रहे थे, और 10 दिन पहले जब ये कानून वापस लिए गए तब भी संबित जी उसके भी फायदे गिना रहे थे। कहने की बात बहुत ही स्पष्ट है कि जो भी सरकार करती है उसको सही तरीके से लोगों के बीच में अलग-अलग तरीके से गुमराह करने के लिए फैला दिया जाता है। मेरा यह मानना है कि सरकार ने जो वादे किए थे 2014 में, उसमें से एक भी वादा पूरा नहीं किया और इसीलिए राष्ट्र और राष्ट्रवाद के नाम पर बहसें छेड़ी जाती है। रात को 8 बजे बजते हैं जितने भी टीवी चैनल है उस पर कभी हमने बेरोजगारी के मुद्दों पर तो डिबेट नहीं की, कभी गुजरात में पकड़े गए 21,000 करोड़ के ड्रग्स के बारे में तो चर्चा नहीं की। हमने शाहरुख खान के बेटे की जेब से नहीं पकड़े गए ड्रग्स की चर्चा जरूर की, लेकिन गुजरात में 21,000 करोड़ का ड्रग्स, आप सोचिए, जहां गांधी के गुजरात में शराब पर पाबंदी है वहां ड्रग्स पकड़ा जाता है, फिर भी चर्चाएं नहीं होती। इस देश में जो नौजवान बेचारा पढ़ लिख कर अपने पिता की, अपने माता की आने वाली पीढ़ियों को सुरक्षित करना चाहते हैं, उस नौजवानों की रोजगारी के लिए तो चर्चा नहीं की।
ठीक है,
राष्ट्रवाद का मतलब ही यही है कि हमें देश के हर एक व्यक्ति की चिंता करनी चाहिए, वो पढ़ा लिखा है तो उसको रोजगार देना चाहिए, हमारे देश में वहां सरस्वती की शिक्षा मुफ्त में मिलनी चाहिए।
ठीक है, एक बार साकेत की बात हो जाए संबित जी, उसके बाद आप जवाब दीजिएगा।
उसकी जगह गुजरात में एक एक लाख रुपया धोरण 5वीं कक्षा के पढ़ाई के लिए लगते। तो यही राष्ट्रवाद है।
ठीक है,
राष्ट्रवाद का मतलब है भारत में रहने वाले सभी नागरिकों के हितों के लिए काम किया जाए।
राष्ट्रवाद को अपने तरीके से क्या सरकार परिभाषित करती है, जो जरूरी मुद्दे होते हैं जितने भी, उनसे ध्यान भटकाने के लिए, अटकाने के लिए नए तरह के राष्ट्रवाद की एंट्री करवा दी जाती है क्या? साकेत बहुगुणा।
देखिए, किसी नए तरह के राष्ट्रवाद की एंट्री नहीं कराई गई है। एक बेसिक डिफरेंस होता है पेट्रियोटिज्म और राष्ट्रवाद जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसमें एक डिफरेंस है। इन आ, अभी कन्हैया जी की बातों से जैसा हमें पता चला कि इनका मानना है कि भारत एक देश के रूप में शायद 1947 में पैदा हुआ, लेकिन हमारा ये मानना है और देश के अधिसंख्य लोगों का ये मानना है कि इंडिया एक पॉलिटिकल कंट्री के रूप में तो 1947 में भारत को आजादी मिली, लेकिन एक राष्ट्र के रूप में हजारों वर्षों से भारत की एक सनातन परंपरा है, एक सनातन राष्ट्र के रूप में भारतवर्ष हजारों वर्षों से है। इसीलिए हम भारत माता के रूप में राष्ट्र को पूजते हैं। हम मानते हैं कि स्त्री में ही जनन की शक्ति है, माता से मातृत्व आता है और माता की वजह से भाइयों में भ्रातृत्व आता है या बहनों में भ्रातृत्व आता है, और इसलिए राष्ट्रवाद जो है वो भारत माता पर आधारित है हमारा राष्ट्रवाद। और केवल 1947 में भारत को जो आजादी मिली एक लंबे संघर्ष के बाद, उसका पूरा सम्मान है, संविधान का पूरा सम्मान है, लेकिन उसके साथ-साथ उसके हजारों वर्षों का जो हमारा इतिहास क्रम है उस पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है, उसको भी अपने दिल में रखने की आवश्यकता है।
ठीक है।
उन्होंने कहा कि भारत माता ही हमारा राष्ट्रवाद है, तो भारत माता के बेटे बेरोजगार घूम रहे आपको पसंद आ रहा है?
हम्म।
भारत माता के बेटे जो किसान एक साल से सरहद पर बैठे थे उनकी जानें चले गई, वो आपको पसंद आ रहा है? राष्ट्रवाद का मतलब ही यही है, यही हम कह रहे हैं ना कि राष्ट्रवाद का मतलब हम भी भारत माता की जय बोलते हैं, लेकिन उस भारत माता की जय बोलने के इस देश में जिन लोगों को तकलीफ है उस पर तो आप बात करते नहीं है। आपकी अभी जो राष्ट्रवाद पर बात हुई उसमें ना आपने किसानों की बात की, ना नौजवानों की बात की। क्या इस देश में 80 करोड़ से ज्यादा नौजवान इस देश के प्रति मोहब्बत नहीं रखते?
कृषि कानून वापस तो ले लिए गए ना
रखते?
देखिए,
अब, और प्रधानमंत्री ने राष्ट्र के नाम संबोधन में माफी भी मांगी उसको लेकर।
अच्छा, एक साल के भीतर 700 लोगों की मृत्यु हो जाती है चित्रा जी, 700 लोगों की मौत के बाद आपने माफी मांगी।
उन्होंने कहा कि हम समझा नहीं पाए, उन्होंने कहा वो किसानों के हक में था लेकिन हम समझा नहीं पाए।
किसान यही कहते थे ना, आज देश का नौजवान कहता मैं रोजगार दीजिए, आप नहीं देते। किसान ने कभी नहीं मांगा था तीन कृषि कानून, आपने दे दिया। 700 लोग की मृत्यु हो गई ना। आप सोचिए, ये कोई बड़ी बात नहीं आपको दिखती। आप एक आदमी अगर गाड़ी लेकर जाता है, अकस्मात होता है, उसकी मौत होती है, पूरे गांव में खाना नहीं खाया जाता। 700 किसानों की मृत्यु हो गई। हमारे प्रधानमंत्री जी आते, वो टीवी में जाके कहते कि मैंने, मेरी गलती हो गई, मैं माफी मांगता हूं, मैं वापस ले, चलो आपने लिया एक साल के बाद।
हम्म ठीक है,
किसान तो एक साल से बात कर रहे थे।
सरकार ने पार्लियामेंट में खड़ा होकर के देश के कृषि मंत्री ने कहा कि किसान आंदोलन के दौरान जितने भी लोग मारे गए हैं वो मारे नहीं गए हैं, वो शहीद हुए हैं।
मैं आ रही हूं, आ रही हूं।
और वो कहते हैं कि हमारे पास कोई आंकड़ा नहीं है, इसीलिए हम मुआवजा नहीं दे सकते हैं।
Sambit Patra जी, ठीक है,
देखिए, मैं कहता हूं कि बहस को उलझाना नहीं चाहिए।
चित्रा जी, अब
ठीक है।
साकेत जी, हम ये कभी नहीं कहते हैं कि भारत उन्नीस सौ में पैदा हुआ है।
एक बार कन्हैया, kanhaiya कुमार जी, ठीक है, एक सेकंड, आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ, ठीक है,
भारत का इतिहास 5000 सालों का इतिहास है। हम ये नहीं कहते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में पैदा हुआ, हम ये कहते हैं कि आज हम जिस
चित्रा जी अगर इस तरह से बोलना है तो मैं भी बीच में
मैं एक
नेशन स्टेट में रहते
बोलना शुरू कर
सेकंड, एक
हैं, जिस
दूंगा।
सेकंड समझ जी आ रही हूँ।
नेशन स्टेट में रहते हैं, उस नेशन स्टेट की एक बाउंड्री है और उस बाउंड्री के भीतर रहने वाले जो लोग हैं उसमें जो पैदा लेने वाले जी।
अच्छा, एक लाइन में जवाब दीजिए, राष्ट्रवादी आप लेफ्ट में ज्यादा थे, कांग्रेस में ज्यादा हो गए हैं? राष्ट्रवादी आप लेफ्ट पार्टी में ज्यादा थे, कांग्रेस में आकर ज्यादा हो गए हैं?
देखिए, इस देश के भीतर जितनी भी राजनीतिक दल हैं जो चुनाव लड़ते हैं, वो इस देश के संविधान में आस्था रखते हैं, उसमें भरोसा रखते हैं, चाहे वो लेफ्ट पार्टी हो, कांग्रेस पार्टी हो, बीजेपी हो।
हाँ, आ रही हूँ समझ जी, हाँ
ज्यादा और कम का सवाल नहीं है।
ठीक है,
सवाल ये है कि इस बहस को खड़ा करके कौन सी बहस को गुमराह किया जा रहा है, इसको हमको समझना पड़ेगा। हम क्या कह रहे हैं कि भाई भारत, भारत माता है हमारी, और भारत की भूमि पे पैदा होने वाला हर इंसान इस देश का नागरिक है, और वो नागरिक जब नौकरियों के बिना भटकता है, जब उसको ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिलता है, अस्पताल में बेड नहीं मिलता है, किसानों को आत्महत्या करनी पड़ती है, महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार होता है, इस देश की जो राष्ट्रीय संपत्ति है उसको सोच के बताइएगा, इस देश की राष्ट्रीय संपत्ति किस
ठीक है, अब आ रही, आ रही हूँ समझ जी, बस मैं, मैं तुरंत आ हम्म, ठीक है,
चित्रा जी अब यहाँ,
राष्ट्रवाद के तहत बेची जा रही है?
ठीक है कन्हैया जी, अब जवाब ले लेते हैं।
बीएसएनएल राष्ट्रीय संपत्ति है, रेलवे राष्ट्रीय संपत्ति है, एयर इंडिया रा...
ठीक है, अभी तो इस मुद्दे पर एक सेकंड सुनिए ना, कांग्रेस पार्टी में जब आपकी एंट्री होती है तो उस समय आप पूरे के पूरे कांग्रेस को बदल डालने की बात करते हैं, उसके बाद आप गायब हो जाते हैं।
चित्रा जी अब बीजेपी, बीजेपी इसका जवाब दे सकती है या नहीं दे सकती है?
सारी बात आप इसी मंच से तो नहीं बोलेंगे, एक बार आपने जो सवाल खड़े किए
ठीक है, धन्यवाद।
नहीं नहीं,
नहीं
हैं सुन लीजिए।
गायब गायब कहाँ हो जाएंगे?
नहीं नहीं जी चित्रा जी, यहाँ बीजेपी का कोई औचित्य है या आज तक को खाली कांग्रेस ना, आज तक को इन दोनों का अगर प्रोपेगेंडा कराना था तो बीजेपी को क्यों बुलाया था भैया?
ठीक है, आप नजर नहीं आए थे ना, हम लोग ढूंढ रहे थे आपको कि कन्हैया जी दिखेंगे। ठीक है, नहीं नहीं बिल्कुल ऐसा नहीं है संबित पात्रा जी।
करा देती ना इन दोनों का।
ठीक है, आप बोलिए ना, साकेत जी ने अपनी बात रखी है एबीवीपी की ओर से, बोलिए आराम से, आराम से प्लीज, प्लीज।
शांति से आप सुन लीजिए। हाँ नहीं, नहीं, धमका, बिल्कुल धमकाएंगे, क्यों नहीं धमकाएंगे? अगर, अगर दोनों का प्रोपेगेंडा करना है तो बीजेपी को बुलाने की आवश्यकता नहीं था, बोलेंगे इसको धमकाना क्या है इसमें, इसमें धमकाना क्या है, क्या धमकाना है?
ठीक है, व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं, व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं।
हम एंकर से बात कर रहे हैं, आपसे बात नहीं कर रहे हैं।
Kanhaiya Kumar ji please, Kanhaiya ji please, Kanhaiya ji दर्शक बैठे हुए हैं, कन्हैया जी दर्शक बैठे हुए हैं, प्लीज आराम से।
आप कोई धमका नहीं रहे हैं, बोल रहे हैं कि हम भी बोलेंगे अपने विषय को।
कन्हैया जी प्लीज, दर्शक बैठे हुए हैं, आराम से, आराम से, ठीक है।
चित्रा जी आप कंट्रोल करिए पहले, नहीं तो देख लीजिए कैसे कंट्रोल होना है। धन्यवाद।
सब लोग इतने बड़े हैं, इतने ब-, मर्यादा का ध्यान रखिए, किसी को समझाने की क्या जरूरत है।
चित्रा जी अब बोला दोनों ने, अब उत्तर दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं?
प्लीज कन्हैया जी, प्लीज कन्हैया जी, दर्शक उधर हैं, व्यक्तिगत नहीं, बिल्कुल नहीं।
अरे धमका नहीं रहे हैं, बोल रहे हैं बिल्कुल कि दो लोग ही बोलते रहेंगे क्या, कि हम लोग बोलेंगे नहीं? ये क्या मजाक है?
ठीक है कन्हैया जी प्लीज, Kanhaiya Kumar ji, Kanhaiya Kumar ji please, Kanhaiya ji please, एक
क्या बोला आप लोग लगातार? देखिए मैं लड़ने नहीं आया हूं, मुझे शांति से बोलने दिया जाए।
देखिए।
बार संबित पात्रा की बात हो जाए। साकेत आ रही हूँ संबित जी
देखिए चित्रा जी, यहाँ बहुत सारे सवाल उठाए गए, मैं शांतिप्रिय तरीके से बिना उत्तेजना के कुछ प्रश्नों का उत्तर देता हूँ। नंबर एक, यहाँ हार्दिक पटेल जी ने कहा कि संबित पात्रा रोज डिबेट, अच्छी बात है, आप मुझे देखते भी हैं कि संबित पात्रा डिबेट में आते हैं और कहते हैं हिंदू मुस्लिम और पाकिस्तान। हम नहीं करते हैं। जब सलमान खुर्शीद, राहुल गांधी और कई आपके नेता आके कहते हैं कि हिंदू मत, सर एक सेकंड, ये नहीं, अरुण पुरी जी मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, ये मैं नहीं, इस प्रकार, इस प्रकार से डिबेट नहीं।
प्लीज, एक सेकंड Kanhaiya ji please, please एक सेकंड, एक सेकंड, उनकी बात पहले पूरी हो जाए, मैं चेक करूंगी, मैं बैठी हुई हूँ। कन्हैया जी एक सेकंड प्लीज, अगर मैं यहाँ पर इस मंच पर बैठी हुई
कलीपुरी जी आप बैठी हैं सामने,
ये गलत फैक्ट बोल रहे हैं।
हूँ, एक सेकंड प्लीज, एक
राहुल
कलीपुरी जी आप सामने
सेकंड प्लीज,
गांधी कब डिबेट में आए हैं?
बैठी है, I request you,
एक second,
नहीं
this is not the
उनकी बात
नहीं, राहुल गांधी कब debate
way of debate,
पहले पूरी हो जाने,
में आए हैं हमको बताइए तो।
this is not the way of
Kanhaiya ji please,
fact को चेक कीजिए।
debate Kalipuri ji. ये बीजेपी की तरफ से मैं request कर रहा हूं, बहुत
एक second please, please
आप अब आ, अच्छा, आप, आप उसको धमका
हम्बली रिक्वेस्ट कर रहा हूं, this is बिल्कुल मैं
Kanhaiya ji please,
रहे हैं,
मालिक को ही कहूंगा,
Kanhaiya ji please, Kanhaiya ji please,
आप मालिक को धमका रहे हैं,
धमका नहीं रहा हूं, मैं रिक्वेस्ट कर
Kanhaiya ji please,
क्या आप लाइसेंस छीन लीजिएगा?
रहा हूं, this is not the way.
एक सेकंड सर प्लीज, एक सेकंड, एक
आप
This is not the way.
second, एक सेकंड
आप धमका, आप उनको धमका, गजब हाल है।
बिल्कुल मैं रिक्वेस्ट करूँगा जिसके टीवी चैनल में आया हूँ,
कन्हैया जी प्लीज आराम से।
राहुल गांधी कब डिबेट में आए?
अच्छा एक सेकंड, मैं करेक्ट करूँगी ना, मैं बैठी हुई हूँ, आप यहाँ पर fact check मत कीजिए ना Kanhaiya please, ठीक है, एक सेकंड आराम से प्लीज।
मैं उनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, this is not the way, this is not a fish market. देखिए
पूरा देश देख रहा है, पूरा देश देख रहा है। थोड़ा सा मुझे बार-बार एक एंकर अगर इतने बड़े नेताओं को मर्यादा सिखाए, खुद के भीतर झांक के तो देखिए प्लीज। कन्हैया जी आपसे भी, संबित जी आपसे भी, प्लीज। ठीक है, आपकी बारी आएगी तो बोलिएगा, अपनी बारी में बोलिए और थोड़ा इंतजार कीजिए।
चित्रा जी,
इतना धैर्य कम से कम दिखाना चाहिए हर एक नेता को।
चित्रा जी, मैं बहुत सम्मान के साथ और बहुत धैर्यपूर्वक कह रहा हूं कि हमें बहुत शांति से डिबेट करना चाहिए। मैंने बड़े शांति से दोनों भाइयों को सुना ना, मैं अपने विषय को रख रहा हूं। हम रूलिंग पार्टी हैं, सारे आक्षेप हमारे ऊपर हैं, अगर हम नहीं कहेंगे, मुस्कुराकर जवाब नहीं देंगे तो कौन देगा? सभी प्रश्नों का जवाब दूँगा, मगर प्लीज धीरज के साथ सुने। राहुल गांधी टीवी डिबेट पे नहीं आते हैं, कौन कह रहा है? मैंने तो नहीं कहा कि डिबेट पे आते हैं। एक सेकेंड, मैंने कहा कि राहुल गांधी सलमान खुर्शीद जब कहते हैं कि Hindutva is equal to I S I S और बोको हराम, Hindutva is equal to Muslim Brotherhood, ये प्लीज ये ऐसा हो सक, ये
उनकी बात पूरी हो जाए कन्हैया, उसके बाद मैं फौरन आपके पास आऊँगी।
नहीं, आप अपने समय में नहीं, नहीं ऐसे नहीं, चित-, चित्रा जी ऐसे नहीं, Chitra ji this is not the way to conduct a debate.
आपकी, हाँ ठीक है, ठीक है, आराम से प्लीज, धमकी नहीं please, एक second
Please, please.
हम एक national debate में बैठे हुए हैं,
Kanhaiya ji प्लीज आराम से, ठीक है, आ, इनकी बात पूरी हो जाए मैं आऊँगी आपके पास,
This is,
ऐसे नहीं होता है।
ठीक है। संबित जी अपनी बात पूरी कीजिए प्लीज, आराम से,
ये ना, ना बिना मतलब के नहीं है, मैं
guys,
आराम से, झगड़ा नहीं करेंगे कन्हैया जी प्लीज।
बिल्कुल मतलब से कह रहा हूं। आप चुप रहिए, शांति से बैठ, बिल्कुल चुप बैठिए, चिल्लाइए मत, चुप रहिए।
राहुल गांधी बोले हैं क्या?
राहुल गांधी का बोलूंगा, क्या है राहुल गांधी? Who is
कब बोले हैं?
can
Rahul Gandhi?
जब आपकी बारी
all speakers,
क्या है वो राहुल गांधी?
आएगी तब आप बोलिएगा,
क्या है वो? क्या औकात है उस राहुल गांधी की?
Who is Sambit Patra?
बैठिए
जब
Who is Narendra Modi?
चुपचाप।
आपकी बारी, एक सेकेंड इनको बोल लेने दीजिए, जब आपकी बारी आएगी तो फिर
Who is Amit Shah? Who is Smriti Irani?
excuse me,
बोलिएगा
Who is Mohan Bhagwat?
hello.
प्लीज, आराम से।
कलीपुरी जी, आप ही को उस व्यक्ति,
Can I please ask all speakers on the Aaj Tak agenda stage to keep the line of discipline? Please let Sambit Patra ji or any other speaker keep their entire point, then you may raise.
very true,
Please don't fact check them, fact check them in between. Let the moderator do that, please. Otherwise, as an audience, we don't know what's happening. We can't hear and understand it. This is not a TV debate. She does not have the facility to mute you or say, uh, producer, unka mute kar dijiye. So please, can we please hear each speaker's point of view clearly? It, as an audience, we are here to listen to you. Please give us that respect as well. Thank you, all of you.
Sambit Patra ji.
thank you so much, thank you so much Kali ji, thank you so much for the intervention. हम नहीं चाहते हैं लड़ाई करना, वाकई नहीं चाहते हैं। और मैं दुख के साथ कह रहा हूं चित्रा जी, जो आज यहां हो रहा है एजेंडा में, वही पार्लियामेंट में भी हो रहा है। बोलने नहीं दे रहे हैं, मुंह के आगे कोई प्लाकार्ड दिखा रहा है, कोई किसी को थ्रॉटल कर रहा है, कोई किसी को स्ट्रैंगुलेट कर रहा है, कोई कांच की दीवार तोड़ दे रहा है। मैं देशवासियों से हाथ जोड़ के एक विनती करना चाहता हूं, ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, देश के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे बैठा हूं मैं, मैं बहुत छोटा सा व्यक्ति हूं। मैं इतना कहना चाहता हूं, देश को चलाना, देश के लिए अच्छा सोचना, देश को आगे बढ़ाने की कोशिश करना ये आसान काम नहीं है।
आप मोदी जी के बारे में आप किसानों को लेकर पूछ रहे थे ना, बिल्कुल सही बात है। 700 किसान, 100 किसान, एक भी व्यक्ति अगर मृत्यु को वर्ण करता है, प्राप्त होता है, किसी को अच्छा लग सकता है क्या? चाहे मेरा विपक्षी दल हो उसको भी अच्छा लग सकता है क्या? नहीं लग सकता है। रात को कष्ट होती है, तकलीफ होती है। मगर आप बताइए, इसी आजतक के चैनल पे बैठ के हमने सैकड़ों डिबेट की है, कब मुक्ति मिलेगी फार्मर्स को, कब वो अपने प्रोड्यूस को बाहर बेच सकेंगे, कब वो अपनी जो आमदनी है वो बिचौलियों को नहीं, वो उनके जेब में आएगा। कौन इस देश को संवारेगा? आप मुझे बताइए, एक व्यक्ति कौन इस देश को संवारेगा? हम लोग विश्वास ही नहीं करते हैं कि मेरा हिंदुस्तान कभी बड़ा बन सकता है, सिंगापुर बन सकता है, अमेरिका बन सकता है, because we keep on fighting. हम एक एक व्यक्ति के इंटेंट, मेरा मोदी जो है ना, एक 25 पैसा आपका चोरी नहीं किया है, मैं यहां पर प्रतिज्ञा प्रण लेके बोल सकता हूं, एक नया आना आपका चोरी नहीं किया है। और मैं, मैं उस पार्टी के कार्यकर्ता के नाते नहीं, मैं भावुक होकर बोल रहा हूं। इस व्यक्ति ने, आप सोचो वो व्यक्ति कैसा सोता होगा, उस व्यक्ति को आप गाली देते हैं, उसको क्या नहीं बोलते हैं, फिर भी वो निरंतर प्रयास सिर्फ एक बात के लिए कर रहा है कि मैं जब तक हूं कुछ तो भला करूं देश का, या केवल डिबेट ही होता रहेगा। हिंदू मुस्लिम नहीं करना चाहते हैं हम। क्या मुसलमान हमारे देश के भाई नहीं है, हमारे नागरिक नहीं है? कौन मुसलमानों के खिलाफ बोल रहा है? आजतक में इतने मुसलमान भाई है, वो मेरे दोस्त हैं, हम उनके खिलाफ नहीं है। उसका अर्थ ये नहीं है कि आप कहेंगे कि राम डज नॉट एग्जिस्ट, उसका अर्थ ये नहीं है कि आप हिंदुओं को टेकन फॉर ग्रांटेड लेंगे, उसका अर्थ ये नहीं है कि आप मुझे I S I S और बोको हराम कह देंगे। मैं हिंदू हूं, मैं हिंदुत्व को मानता हूं। यहां विक्रम संपत बैठे हैं, ये हिंदुत्व को मानते हैं। मैं और विक्रम संपत बोको हराम है? मैंने मक्खी को मर नहीं कहा आजतक। मैं बोको हराम हूं? मैं कुछ नहीं खराब करता हूं, मैं I S I S हूं। और I S I S वालों को इन लोगों ने लीगल सपोर्ट दिया है, आतंकवादियों को लीगल सपोर्ट। मेरा देश टुकड़ा होगा इसके लिए अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है, ये कहा जा सकता है क्योंकि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। और मैं अपने धर्म को बचा नहीं सकता, मैं अपने राम के पक्ष में खड़ा नहीं हो सकता, क्यों नहीं खड़ा हो सकता हूं?
ठीक है, जवाब दीजिए कन्हैया कुमार जी। आ रही हूं साकेत जी और उसके बाद आपके पास। हाँ
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब हम कहते हैं कि ये देश हमारा है, हम इस देश के नागरिक हैं, भारत माता की जय कहना चाहिए, तो भारत माता के जो बच्चे हैं, 45 साल में देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है। रोज रसोई गैस की कीमत बढ़ रही है, पेट्रोल और डीजल का दाम लगातार बढ़ रहा है। आप देख लीजिए, आप अखबार पलटेंगे, दिन गुजरेगा और कोई ना कोई नया सरकारी संस्थान बेच दिया जाता है। जब सरकारी संस्थान बेचे जाते हैं तो बेरोजगारी में इजाफा होता है। हम निजीकरण के खिलाफ नहीं हैं। मेरा ये कहना है कि इस देश में जब सरकारी संस्थान नहीं होंगे तो निजीकरण भी इफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाएगा। हमारा ये अनुभव है कि सरकारी स्कूल होता है तो जो एक बड़ी आबादी है जो निजी स्कूलों में फीस नहीं दे सकता है, उसके बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं। जो फीस दे सकते हैं उनके बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं। सरकारी बैंक होता है तो एफिशिएंटली प्राइवेट बैंक काम करता है। आज बैंकों को बेचने की तैयारी की जा रही है, एलआईसी बेचा जा रहा है। ये जो राष्ट्रवाद के नाम पे राष्ट्रीय संपत्ति की बिकवाली हो रही है, हम उसका विरोध कर रहे हैं। इन सवालों का जवाब देने की बजाय ये क्या करते हैं, बोको हरम करते हैं। कौन कह रहा है कि आप बोको हरम हैं?
आप आरएसएस हैं महाराज, आपको कोई बोको हरम नहीं कर रहा है। आप आरएसएस हैं और आरएसएस ने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में, क्यों संपत जी मैं ठीक कह रहा हूं ना, भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा नहीं ली थी। ये इतिहास में गलत बोल रहा हूं या सही है मुझे ठीक कीजिएगा। और आरएसएस ने कभी भी इस देश के तिरंगे झंडे को स्वीकार नहीं किया। उसने कहा कि हमारा धर्म हमें इस बात की इजाजत नहीं देता है कि तीन रंग होने चाहिए झंडा में। बोलिए, हम गलत बोल रहे हैं कि सही? हम कहते हैं कि यह देश बार बार, जो साकेत ने कहा कि हम बिल्कुल ये नहीं कह रहे हैं कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में पैदा हुआ है, पांच हजार साल का इतिहास है और इस भूभाग पे पैदा होने वाला हर इंसान, चाहे उसकी पूजा पद्धति कुछ भी हो, चाहे उसकी मान्यता और आस्था कुछ भी हो, वो इस देश का नागरिक है और नागरिकों को बराबरी का हक दिया गया है, भले संबित जी की सरकार हो।
ठीक है, जो बातें आप कह रहे हैं ठीक है कन्हैया, हाँ ठीक है, बोलिए।
सुनिए, एक एक आखिरी बात, एक आखिरी बात, एक आखिरी बात चित्रा जी, ये बार बार 2016 से भारत तेरे भारत तेरे बोल रहे हैं, उतना बार टुकड़ा तो हम नहीं बोले हैं जितना बार ये टुकड़ा बोल चुके हैं। और क्योंकि ये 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 टुकड़ा पे पलते हैं, हम एक बार भी नहीं बोले हैं, ये टुकड़ा पे पलते हैं।
आप कितने बार बोले हैं? हाँ,
और ये बात मैं पूरे दावे के साथ कह रहा हूं कि है इनको हिम्मत तो पूछें अपने गृह मंत्री से, निकम्मा है क्या, क्यों कोई कार्रवाई नहीं हो रही है?
वो आपके गृह मंत्री नहीं है, वो आपके गृह मंत्री नहीं है।
गृह मंत्री सुनिए, मैं सुनता हूं, अब मैं अब मैं गृह मंत्री पे आता हूं।
नहीं पूछो अपने गृह मंत्री से, क्या वो आपके गृह मंत्री नहीं है?
देश में एक गृह मंत्री गुंडा की भाषा बोलता है, किसानों को सबक सिखाने की बात करता है, उसका बेटा किसानों के ऊपर जीप चढ़ा देता है और उनके उसके बाद इनके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है।
आ रही
ये कहते हैं कि किसानों के शहादत का दुख है मुझे।
ठीक है,
आपको दुख था तो आप गए क्या? आप गए किसान के उन परिवारों के पास जिन किसानों की हत्या कर दी गई?
ठीक है, ठीक है। बाकी दो लोग भी इंतजार कर रहे हैं, लेकिन संबित जी वो गृह राज्य मंत्री टेनी को लेकर सवाल पूछ रहे हैं।
आप बात को घुमाइए नहीं, सवाल है जो मुद्दा है उसका सही
ठीक है, ठीक
चलिए अब मैं जवाब
सही जवाब
है,
देता हूँ।
दीजिए।
देखिए, दो बार यहाँ पर आदरणीय अमित शाह हमारे गृह मंत्री जी को निकम्मा कहा गया है।
नहीं, मैं टेनी की बात कर रहा था, मैं टेनी की बात कर रहा था, उसका बेटा जीप चढ़ाया है,
कोई बात नहीं, आपने उससे पहले गृह मंत्री, एक सेकंड, एक सेकंड, एक
ठीक है, ठीक है,
जैसा जीप नहीं
देखिए, फिर फिर
ठीक है,
चढ़ाया है, गलत मत बोलिए, हम टेनी की बात कर रहे
फिर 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 फिर
ठीक है,
हैं।
इससे पहले भी आपने गृह मंत्री निकम्मा कहा है।
टेनी गृह मंत्री है कि नहीं है पहले बोलिए।
एक मिनट, एक मिनट रुकिए, ऐसे नहीं, ऐसे
ठीक है,
टेनी गृह मंत्री है ना भाई,
नहीं, ऐसे मतलब अमित शाह ठीक है ना फिर? चलिए, बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक है, मतलब ठीक है।
वो आपको कहना पड़ेगा, नहीं तो आईटीडीसी का चेयरमैन आप नहीं रह पाइएगा साहब।
ठीक है।
फिर शुरू हो गए, यही सब चलता रहेगा।
अब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए। ठीक है,
देखिए चित्रा जी, यहाँ पर तू तू मैं मैं की डिबेट लोग देख के ताली बजाने के लिए नहीं बैठे हैं, गंभीर लोग बैठे हुए हैं। आप जानते हैं चित्रा जी, विगत सत्तर वर्षों से देश में डिबेट चलता था कि अनुच्छेद 370 को कोई छू नहीं पाएगा, ये आर्टिकल हट ही नहीं सकता है। लोगों ने यहाँ तक कह दिया था कि मोदी जी अगर हजार बार जन्म ले लेंगे तो अनुच्छेद 370 नहीं हट सकता है। यहाँ तक कह दिया गया था कि अगर 370 को कोई स्पर्श भी करेगा तो तिरंगा उठाने वाला कोई नहीं होगा, खून की नदियां बह जाएंगी। आज मैं गर्व के साथ कहता हूं, मेरे देश का गृह मंत्री अमित शाह है, 370 को नेस्त नाबूद कर दिया, 370 को मिटाने की क्षमता रखता है मेरा गृह मंत्री और मेरा प्रधानमंत्री। गर्व के साथ कहता हूं, निर्णय लेना क्या होता है। जो जवाहरलाल नेहरू कहते थे तीन एक दिन घिसते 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 घिस जाएगा। एक दिन में ही उसे घिसकर समाप्त करने की हिम्मत रखता है नरेंद्र मोदी और अमित शाह। यह है हमारा देश की सरकार आज।
वो टेनी को लेकर सवाल पूछ रहे थे।
कोई बात नहीं, जहां तक टेनी जी के विषय में पूछा गया है, स्वाभाविक है ये प्रश्न पूछे जाएंगे लोकतंत्र में, हमें भागना नहीं है इन प्रश्नों से। किसान संगठन, वहां की जो प्रशासन है, दोनों ने बैठकर इस बात पर एक अर्जी दी कि जो प्रशासन है इस पर जांच करे और जांच के बाद जो भी सत्यता सामने आए उस, उस पर कार्यवाही हो। सुप्रीम कोर्ट उसको देख रहा है। मैं किसी के बचाव में नहीं बैठा है। मैं कहता हूं अगर हमारे भी किसी व्यक्ति के कारण से एक भी मौत हुई हो तो कानून अपना काम करेगी। मैं यहां बचाने नहीं आया हूं, मैं बिल्कुल बचाने नहीं आया हूं, मगर मैं कहता हूं आज आप देखिए इस देश में चर्चा हो रही है, नरसंहार की चर्चा हो रही है, किस प्रकार से कानून की व्यवस्था क्या हो गई है। आप मुझे बताइए एक बात, चौरासी के दंगे, आज पंजाब में इलेक्शन भी है, आप उत्तर प्रदेश के इलेक्शन को लेकर इतने डिस्कशंस कर रहे हैं, करना भी चाहिए। चौरासी के दंगे, आप सोचिए यही वो लोग हैं जिन्होंने पांच हजार सिखों का, दिल्ली में हम बैठे हुए हैं, निकाल निकाल के घरों से गले में टायर डाल के जला दिया गया।
ठीक है,
इंदिरा गांधी हमारे बीच में नहीं है, मैं
चर्चा तो उनकी
ठीक है,
उनको, मैं एक,
बहुत दूर तक पहुंच
आ रही हूं, आ रही हूं
एक
गई है, जो
हार्दिक जी, आ रही हूं।
सेकंड हार्दिक भाई, हार,
मुद्दा है वही मुद्दे
ठीक है,
हार्दिक भाई, पंजाब दूर नहीं है, पंजाब भी पास में है, चुनाव के मुद्दे डिस्कशन हो रहे हैं, राष्ट्रवाद है ये भी।
पर चर्चा नहीं हो रही।
इंदिरा जी हमारे बीच नहीं है, मैं उनको नमन करता हूं, मगर मैं याद दिलाता हूं इंदिरा गांधी ने वो किया था जो कोई सोच नहीं सकता है। टैंकर, टैंकर गोल्डन टेम्पल के अंदर हरमिंदर साहिब में प्रणाम करता हूं हरमिंदर साहिब के चौखट को, हरमिंदर साहिब के अंदर सैकड़ों टैंकर घुस गए थे, गोलेबारी हुए थे हरमिंदर साहब के अंदर। ये कोई सोच सकता है? इतना कुछ करने के बाद इन लोगों की हिम्मत होती है ये कहने के लिए कि आप यहाँ पर सौहार्द नहीं बनाए हुए, आप हिंदू मुसलमान
ठीक है,
संबित जी पहले कहते हैं कि हम जवाब देने के
करते हैं। आप बता, मैं, मैं दस सेकंड, एक
ठीक है, अब बाकी दो
लिए बैठे हैं,
सेकंड,
लोगों के पास भी जाते हैं
तो आप 370
दस सेकंड में कंप्लीट
तेजी से, दस
की बात करते,
कर रहा हूं, दस सेकंड में,
सेकंड, दस सेकंड में अपनी बात पूरी कर लीजिए।
बेरोजगारी पर तो जवाब नहीं दे रहे,
ठीक है,
दस सेकंड में।
और 370 हटाने के बाद भी संबित जी आज कश्मीर के अंदर हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, उस पर तो आप बोलते नहीं हैं।
हार, हार्दिक भाई, हार्दिक भाई आप तो अध्यक्ष हैं, ऐसा मत करो। हार्दिक, हार्दिक भाई आपके, आप, आपके प्रश्न, प्रश्न का जवाब दे रहा हूं।
अरे आप भी चेयरमैन हैं।
एक सेकंड हार्दिक जी, आपने कहा कि गुजरात की स्थिति बहुत खराब है, ड्रग भी आ गई, सब कुछ हो गया। वैसे आज एम्प्लॉयमेंट आया है, एम्प्लॉयमेंट के डाटा आए हैं, आप देख सकते हैं हर अखबार में फ्रंट लाइन में छपा है। गुजरात में सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, सबसे ज़्यादा आप देखिएगा जम्मू कश्मीर में है, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद जो कांग्रेस था केरल में है और उड़ीसा में है।
ठीक है,
एनीवेज, गुजरात में आप तो अध्यक्ष हैं, माननीय अध्यक्ष हैं, मैं आपको बहुत मानता भी हूँ। इतनी परिस्थिति खराब होने के बावजूद अभी निकाय, निकाय के चुनाव हुए, क्या परिस्थिति थी वहां कांग्रेस की? इतना कुछ हम खराब कर रहे हैं, हम आपको गैस सिलेंडर नहीं दे रहे हैं, पेट्रोल नहीं दे रहे हैं, डीजल नहीं दे रहे हैं, हम लोगों को सड़क पे मार रहे हैं, हम हिंदू मुसलमान कर दे रहे हैं, फिर भी कांग्रेस पार्टी के खिलाफ ममता बनर्जी बोल रही है, ममता बनर्जी बोल रही है, हम तो छोड़िए।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हुए, ठीक है, मैं जा रही हूं। ममता बनर्जी आपके खिलाफ बोल रही हैं और हार्दिक जी ये भी सवाल है, तीन दशक से ज्यादा का वक्त तो हो चुका, आप कार्यकारी अध्यक्ष हैं, अभी आपको भी अध्यक्ष नहीं बनाया गया वहां पर लंबे अरसे से।
कहाँ डिक्लेयर हो गया?
गुजरात में पानी ठहर क्यों जाता है?
डिक्लेयर हो गया, डिक्लेयर हो गया,
जी कार्यकारी अध्यक्ष ही है ना आप?
नहीं नहीं, आप बोले कि वहां आपको अध्यक्ष नहीं बना, मैं आपको पूछ रहा हूँ डिक्लेयर हो गया?
कोई अध्यक्ष बना क्या?
नहीं, वो तो जब डिक्लेयर होगा तब पता चलेगा ना।
अध्यक्ष कौन है? नेतृत्व किसका है?
देखिए, गुजरात, गुजरात के भीतर जितने भी लोग कांग्रेस के साथ जुड़े हुए वही नेतृत्व गुजरात के हितों के लिए कर रहे हैं।
किसका नेतृत्व है?
और गुजरात के अंदर आने वाले दिनों में हम सब साथ मिलकर गुजरात में एक नव निर्माण की तरफ आगे भी बढ़ेंगे। और मुझे भरोसा है, हम सत्ता में नहीं है, लेकिन बीजेपी से सिर्फ 10 लाख वोट ही हमें कम मिलते हैं पूरे प्रदेश में।
हम्म।
जहाँ नरेंद्र मोदी, अमित शाह, उनके सारे ब्यूरोक्रेट सब लोग ताकत लगाते, तब जाके हमें कुछ सीटों के लिए हरा पाते हैं।
वहां पे सत्ता विरोधी लहर भी तो उस तरह अगर दिखती है तो ये लोग पूरी की पूरी सरकार बदल देते हैं, बट आप लोगों में वो आक्रामक बदलाव दिखाई क्यों नहीं देता है?
पहली बात। नहीं, बहुत जल्द गुजरात, गुजरात के अंदर भी, गुजरात के भीतर भी अच्छे से बदलाव होगा।
तीन दशक से ज्यादा का वक्त हो चुका है गुजरात में।
कांग्रेस पार्टी लगातार विभिन्न मुद्दों को लेकर जनसंघर्ष कर रही है और मुझे भरोसा है कि गुजरात की जनता कांग्रेस पार्टी को आशीर्वाद देगी। मेरी सवाल ये है संबित जी को लेकर, उन्होंने कहा कि मैं सत्ता में बैठा हूं, मेरी जिम्मेवारी है, मुझे जवाब देना चाहिए।
हम्म।
यहां से मैंने और कन्हैया ने जो जो सवाल पूछे वो किसानों को लेकर पूछे, बेरोजगारी को लेकर पूछे, शिक्षा को लेकर पूछे, निजीकरण को लेकर पूछे, उसका जवाब उन्होंने नहीं दिया। उन्होंने कहा, उन, उन्होंने कहा, उन्होंने कहा 370 को लेकर, कश्मीर को लेकर, जब ये कलम हटाएगी तो मैंने भी उसका स्वागत किया था, मैं खुले मन से कहता हूं।
वो गुजरात के आंकड़े बता तो रहे थे रोजगार के।
लेकिन तब आपने कहा था कि अब यहां आतंकवाद कम हो जाएगा, अब यहां हमारे जवान पूरी तरह से सुरक्षित रहेंगे। आप बताइए, 2 साल, 1 साल, सवा साल हो गया होगा, हमारे कितने जवान कश्मीर के अंदर शहीद हुए हैं, हमारे जवानों की हालत कश्मीर के अंदर क्या है। मेरे गुजरात में ही पिछले 1 साल के भीतर 13 जवान शहीद हुए हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये विभिन्न मुद्दों को लेकर पंजाब पहुंच गए, थोड़ी देर में, थोड़ी देर में कश्मीर पहुंच गए थे, उससे पहले माता गंगा के पास पहुंच गए। अच्छी बात है, हम भी मानते हैं विभिन्न मुद्दों को लेकर चर्चा होनी चाहिए, लेकिन सत्ता में आप बैठे हैं तो अभी हालात जो देश के हैं, जो करंट मुद्दे हैं, उस पर संबित जी कभी भी चर्चा करते नहीं है, दूर भागते हैं। और, और आज, आज सरसों के, सरसों तेल के बाद
अगर ये कुछ नहीं करते हैं उसके बावजूद 2014 से जनता इन्हीं को बार-बार मौका क्यों देती है?
अरे ये
कहां पर वो कमी रह गई है? हार्दिक पटेल जी से ये सवाल है। कन्हैया जी, थोड़ा सा अपने सहयोगी को भी बोलने दीजिए, मतलब गुजरात की आवाज दबा रहे हैं आप, ये तो ठीक नहीं है, उनको बोलने दीजिए जरा हार्दिक।
देखिए, दो, 2014 के बाद लगातार कांग्रेस पार्टी अपने तरीके से प्रयास करती, विपक्ष के नाते हम हैं।
हाँ,
हमारी जिम्मेवारी होती है कि देश के विभिन्न मुद्दों को लेकर देश के मजबूत विपक्ष के रूप में हम अपनी बात रखते हैं और इसीलिए हम लड़ते भी हैं, चाहे वो सड़क पे हो चाहे संसद पे हो। और उन्होंने संसद की बात कही, अब हम 2014 से पहले आपको क्या याद दिलाया, आपने संसद में क्या-क्या नहीं किया। हमारी जिम्मेवारी यही है कि हम जनता के विभिन्न मुद्दों को लेकर आक्रामक रहे और उसके लिए हमें आक्रामक रहना भी पड़ेगा। उन्होंने बोल दिया कि आपने हमारे मोदी जी को गाली दी। अरे आप कितना 8 बजे के बाद राहुल जी को गाली देते हम जानते हैं, आप कांग्रेस पार्टी को कितना गाली देते हम जानते हैं। हमने कभी मोदी जी को गाली नहीं दी, हम तो सवाल करते हैं उन सत्ता में ही, इसलिए राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री थोड़ी ना है और 2014 से पहले वो प्रधानमंत्री थोड़ी ना थे। 2014 के बाद जो प्रधानमंत्री है, जो देश के गृहमंत्री है, जो करंट पार्टी सत्ता में है, उसी से सवाल किया जाएगा। और हम नौजवान हैं, नौजवान पढ़ लिख कर क्या करता है, वो सिर्फ रोजगार नहीं ढूंढेगा ना, उसको जो गलत लगेगा, उसको जो सही नहीं लगेगा, उस पर वो आवाज उठाएगा। तो वही आवाज उठाने का काम हम लोग करते हैं।
ये बात तो सही है Sambit Patra जी। साकिब मैं आ रही हूँ, एक बार इनकी बात हो जाए।
अब रोजगार अगर नहीं मिलेगा तो सवाल सरकार से ही पूछे जाएंगे ना। अब राहुल गांधी से हर सवाल का जवाब तो लिया नहीं जाएगा। सत्ताधारी दल आप हैं और 2014 से ज्यादातर राज्यों में आपकी सरकार है, आपको चुना जा रहा है, तो महंगाई जैसे मुद्दे पर, रोजगार जैसे मुद्दे पर आप क्यों मुद्दे को डाइवर्ट करके राष्ट्रवाद या फिर हिंदुत्व की एंट्री करा देते हैं?
बिल्कुल जेन्युइन प्रश्न है। मैंने आपको कहा कि सरकार में हम हैं तो पार्लियामेंट में भी और सड़क में भी जनता जनार्दन भी और अपोजिशन पार्टी भी सवाल हम ही से पूछेगी और किसी से पूछेगी नहीं। पार्लियामेंट में सवाल पूछकर भाग जाना, सवाल पूछकर पार्लियामेंट को बंद कर देना, यह पार्लियामेंट का तरीका नहीं है। और सड़क में भी आप जब सवाल पूछते हैं तो जवाब दिया जाता है, जवाब कौन देता है? ये जो बैठी है जनता जनार्दन। अगर जनता जनार्दन मत पेटी के हिसाब से, ईवीएम के हिसाब से जवाब देती है, और अभी दिया, अभी सबसे हाल फिलहाल में त्रिपुरा का इलेक्शन हुआ है, त्रिपुरा के इलेक्शन के नतीजों को देखिए, सारे सीट 329 सीट हमारे पास और 10 सीट बाकियों में बटे हैं, कांग्रेस को मिला है शून्य, शून्य, शून्य सीट। और किसने यहां पे डाइवर्ट किया आप बताइए? मैंने जाके स-, सलमान खुर्शीद जी को कहा था कि सलमान खुर्शीद जी जरा बोको हराम वाला लिख देना, लिख देना जरा कि हिंदुत्व is equal to Boko Haram I S I S. मैंने कहा था राशिद अली को जाके वो कहना कि जय श्री राम राक्षस बोलते हैं, हमने कहा था उनको कहने के लिए। हमने कहा था राहुल गांधी को वो क्या जो वर्चुअल मीटिंग करते रहे थे अनडिसलोकेटेड लोके, अनडिस्क्लोज लोकेशन से, वहां से वर्चुअल मीटिंग करके बोल रहे थे Hindutva is equal to fascist forces फलाना ढिकड़ा। हमने कहा था नवजोत सिंह सिद्धू को जाके कहना इमरान मेरा बड़ा भाई है, मेरा बड़ा भाई है, I love Pakistan. हमने कहा था। आप कहेंगे और आप बोलेंगे हम डिबेट भी नहीं करेंगे। डिबेट नहीं करना था राष्ट्रवाद के ऊपर, पेट्रोल पे डिबेट करना था, तो ये दोनों आए क्यों हैं? घर में बैठते आज मना कर देना था कि हम नहीं आएंगे, राष्ट्रवाद पे हम चर्चा नहीं करेंगे, पेट्रोल पे डिबेट करिए, आप एम्प्लॉयमेंट पे डिबेट करिए तब हम आएंगे। हर डिबेट पे आके बोलेंगे हाँ हाँ इनका हिंदुत्व तो खराब है, ये आरएसएस वाले हैं, इन्होंने झंडा नहीं फहरा। अरे भैया डाइवर्ट तो आप ही कर रहे हैं। दूसरी बात आप बताइए मुझे, आज हम इतने खराब हैं, मैं बहुत शिद्दत के साथ पूछ रहा हूं, हम इतने खराब हैं कि हमने देश को खराब कर दिया, बर्बाद कर दिया, लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं दिया। इनके साथ खड़ा कौन है आज? ममता बनर्जी। आज हेडलाइन क्या है? ममता बनर्जी बोल रही है यूपीए क्या है, I don't know what is UPA, UPA तो डिस्कार्ड कर दो, हम तो मानते ही नहीं है। उन प्रशांत किशोर, प्रशांत किशोर तो हमारा नहीं है ना, इसको तो माला पहना रहे थे प्रशांत किशोर को, प्रशांत किशोर को, सर एक सेकंड, प्रशांत किशोर को तो माला पहना रहे थे।
शुरुआत तो आप ही ने की थी ना, आप ही के थे वो।
प्रशांत किशोर बोल रहा है थर्टी इयर्स, तीस साल तक कांग्रेस पार्टी और नहीं आ सकती। और आज क्या कहा है, किसी एक इंडिविजुअल का डिवाइन राइट नहीं है कि कांग्रेस को बपौती सोच करके उस पर अधिकार जमा सके, राहुल गांधी और गांधी परिवार को कहा है। जी ट्वेंटी थ्री ने क्या कहा है? जी ट्वेंटी थ्री कह रहे हैं कि हम we are in touch with TMC. G twenty three Manish Tiwari और कपिल सिब्बल ये ममता बनर्जी से बात कर रहे हैं और ये गोली संबित पात्रा पे चला रहे हैं।
ठीक है
अरे जाके घर को संभालिए पहले, संबित पात्रा को भूल जाइए, पहले जाके देवड़ी पे कपिल,
Kanhaiya Kumar जी, कन्हैया जी, हाँ ठीक है,
आराम से, आराम से, चिल्लाइए मत, चिल्लाइए मत, वहां कोई नहीं है।
अरे आराम से ही बोल रहे कपिल, देखिए कपिल सिब्बल बाहर खड़े हैं, भागने को तैयार हैं, पकड़िए जल्दी दौड़िए, पकड़िए उनको, वो भाग जाएंगे तो आप अकेले कांग्रेस को नहीं बचा पाएंगे।
ठीक है Kanhaiya Kumar जी, ठीक है। आपके भी तो कांग्रेस लेकर नेता लेकर आते हैं ना किताबों में बोको हराम और आईसिस
देखिए, बोले, हम बोले, हाँ ठीक, अब
नेता इनके
तमाम चीजें, तो फिर
हमको बोलने दीजिए,
भाग रहे हैं, ये आए।
सारे आरोप बीजेपी पर ही क्यों लगाते हैं आप लोग?
हम बोल देते हैं, बोलते हैं।
हाँ
देखिए क्या है ना कि इसीलिए इनका इलाज, इनका दवाई है मेरे पास संबित पात्रा का।
ठीक है,
तुरंत बच्चा ऐसा रोने लगे, कलीपुरी जी कलीपुरी जी।
तो मेरा तो दवाई
आराम से प्लीज
ठीक है, रुकिए, हमको
है, राहुल गांधी का
प्लीज प्लीज,
जवाब दीजिए,
दवाई है कि नहीं इनके पास?
आराम से, एक एक करके, एक एक करके
हमको जवाब देने दीजिए।
मेरा दवाई लेके घूम रहे हैं राहुल, राहुल गांधी का दवाई है कि नहीं इनके पास?
प्लीज, आराम से, प्लीज आराम से,
आइए, दे रहे हैं, दे रहे हैं, अच्छा दे रहे हैं, बैठिए, दे रहे हैं, आपको देते हैं, सुइया देते हैं, रुकिए, सुइया
दीजिए, शाम को दीजिएगा उनको।
ठीक।
देते हैं। पहला सवाल, आज संबित पात्रा ने अपने बरबोलेपन में देश की जनता को बता दिया कि अगर आप महंगाई से परेशान हैं, अगर आप बेरोजगारी से परेशान हैं, किसान को आत्महत्या करनी पड़ रही है, इस देश में सरकारी संस्थान बेचे जा रहे हैं, कर्मचारियों की नौकरी छीनी जा रही है, इसका एक इलाज है कि भाजपा को चुनाव में हरा दीजिए। क्योंकि इनका जवाब क्या था? इन सारे सवालों का जवाब ये था कि अगर महंगाई है, बेरोजगारी है, तो हमको लोग वोट क्यों दे रहा है और हम जीत क्यों रहे हैं? हाय हाय, रावण का घमंड टूट गया था, आपका भी टूटेगा, चिंता मत कीजिए। देश की जनता से इस बड़े मंच से मैं अपील करना चाहता हूं कि भाजपा की एक दवाई, चुनाव में इनको हार की घुट्टी पिलाई जाए, ये तुरंत ठीक हो जाएंगे। दूसरी बात, ये बार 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 कांग्रेस, कांग्रेस के किसी नेता ने क्या किताब लिखा है उस पर बात करते रहते हैं। पार्लियामेंट में कहते हैं कि बहस नहीं हो रही है। पार्लियामेंट में जब किसान बिल लाया गया था, बहस हुई थी क्या? किसान बिल जब वापस किया गया है, बहस हुई क्या? क्या ये, ये सत्ताधारी लोग किसी को भी बहस करने की इजाजत देते हैं क्या? मैं बार-बार कहता हूं कि जब इस कार्यक्रम का नाम रखा गया है एजेंडा आज तक, तो इस देश का एजेंडा आज क्या है, उस सवाल का जवाब नहीं दिया जा रहा है। रेलवे की ग्रुप डी की भर्तियां तीन साल से नहीं हुई है, बैंकिंग में बहाली बंद कर दिया गया है, एनटीपीसी में बहाली नहीं हो रही है। आप, आपके जो रिपोर्टर हैं चित्रा जी, आप भी बुलेट लेकर के घूमते हैं, देखिए नौजवानों की आज हालत क्या है। सात साल से खिचड़ी खा रहा है, कोई बहाली नहीं मिल रही है। और इन्होंने तो एक सीधा मर्ज का इलाज निकाला है, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, ना रहेगा सरकारी संस्थान ना देनी पड़ेगी सरकारी नौकरी। मैं कहता हूं कि आज के समय में इस देश के आम आवाम को सीधे तौर पर यह सोचना पड़ेगा कि राष्ट्र का नाम लेकर के, भगवान का नाम लेकर के, मंदिर मस्जिद करके इस देश के जो बुनियादी सवाल हैं उसको गुमराह किया जा रहा है।
आ रही हूं। विकल्प कौन होगा?
और इस देश का
बीजेपी का विकल्प कौन होगा? आप बार बार इतना गिना रहे हैं उसकी कमियां, जनता ही तो वोट कर रही है इनको।
जनता, जनता और हाँ वो ये मैंने यही तो मैं जनता से अपील कर रहा हूं कि इनका एक ही इलाज है, इनको चुनाव में हराइए, ये आपके सारे डिमांड को मांग लेंगे।
हाँ ठीक है, अब हमारे पास वक्त की कमी है, संबित पात्रा जी जल्दी से, उसके बाद उन लगे से क्लोजिंग कमेंट, जल्दी से दस सेकेंड।
मैं बैंक कर्मियों को एक आखिरी बात बोल करके, एक आखिरी बात बोल करके मैं अपनी बात खत्म करूंगा। अच्छा दिन का वादा इस सदी का, ये जो जुमला है, अच्छा दिन का जुमला इस सदी का सबसे बड़ा घपला है। और इस घपले के खिलाफ देश की जनता को सिर्फ एक काम करना है, भाजपा के खिलाफ वोट करना है।
संबित पात्रा जी
और विकल्प की जहां तक बात है, जिस लड़ाई में, जिस लड़ाई में जो जहां है वो इनको हराएगा।
ठीक है, ठीक है, अब, अब हो गया, दस सेकेंड खत्म हो गया साहब का, प्लीज। ठीक है, ठीक है, ठीक है,
और ये जो इधर उधर की बात करते हैं ना कि मोदी के सामने कोई इंडिविजुअल नहीं है, सुनिए, ये कहते हैं कि मोदी के सामने कोई इंडिविजुअल नहीं है, मोदी के सामने इस देश की एक सौ पैंतीस करोड़ जनता खड़ा होगी और पैंतालीस साल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी हुई है, वो बेरोजगार सड़कों पे खड़ा होंगे इस बात को याद रखिएगा।
हाँ अब हो गई आपकी बात, ठीक है, हो गई, ठीक है। अब जवाब सुनिए संबित पात्रा जी, कन्हैया जी हो गई आपकी बात। Sambit Patra जी, वक्त की कमी है, जल्दी से अपनी बात।
चित्रा जी, आप जानते हैं जब ये प्रश्न पूछा जाता है बताओ मोदी का विकल्प कौन होगा, तब जो उत्तर ये देते हैं ना कि 135 करोड़ जनता होगी, इसका अर्थ है कि इनके पास नेता नहीं है, उसका विकल्प कौन होगा। अगर अगर मुझे पूछा जाएगा ना इस देश का प्रधानमंत्री कौन होगा, मैं खड़े होकर सीना ठोक के बोलूंगा किसी में कुव्वत है, किसी में हिम्मत है, कोई बन।
अरे समस्या यह है कि नेता ही नेता है, गलत आप समझते हैं, नेता ही नेता है,
एक सेकंड सर, मैं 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 बीच में नहीं बोला था।
ठीक है,
चित्रा जी एक सेकंड, एक सेकंड,
नेताओं की कमी नहीं है,
ठीक है,
चित्रा जी ऐसा नहीं, चित्रा जी ये ऐसे ऐसे नहीं, चित्रा
कार्यकर्ता और जनता की कमी है, नेता की कोई कमी नहीं है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, अपनी बात ब-, हम बिल्कुल आखिरी पायदान पे अपने कार्यक्रम के।
जी ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, चित्रा जी, चित्रा जी ऐसे नहीं। मैं तो मैं तो एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आपने आपने इतना बड़ा सुनहरा मौका दिया कि मोदी का विकल्प कौन, हिम्मत है तो एक बार बोल देना मोदी का विकल्प राहुल गांधी, बोल के तो दिखाए। मुंह से निकलेगा नहीं, मुंह से निकल भी नहीं रहा है मोदी का विकल्प राहुल गांधी। ये चले हैं चुनाव जीतने के लिए, इनके मुंह से नहीं निकल रहा है। अरे ममता नहीं मान रही है, अखिलेश नहीं मान रहा है, मायावती नहीं मान रही, कोई तो इनको विकल्प, कांग्रेस के अंदर के जी ट्वेंटी थ्री इनको विकल्प नहीं मान रहे हैं। अब
ठीक है,
मो, मोदी का विकल्प आडवाणी जी हैं, मोदी का विकल्प आडवाणी जी हैं, पीएम इन वेटिंग बहुत दिन से हैं।
अब राहुल गांधी, सर मैं आपके बीच में एक सेकंड नहीं बोल रहा हूं, राहुल गांधी के विकल्प Kanhaiya Kumar जरूर हो सकते हैं, ये तो मैं मानता हूं।
ठीक है, हार्दिक, ठीक है,
राहुल गांधी के विकल्प कन्हैया जी हो सकते हैं बिल्कुल। विकल्प देखिए, एक बार राहुल गांधी निकल करके अभी ऐलान नहीं कर रहे हैं कि हराओ ये करो, ये कर रहे हैं।
ठीक है, हार्दिक पटेल, राहुल गांधी का नाम लेने से आप लोग क्यों बचते हैं?
कम से कम बैंकॉक से बुला तो लीजिए उनको।
क्यों नहीं बताते हैं कि नरेंद्र मोदी के विकल्प के तौर पर राहुल गांधी हैं देश में?
नहीं, बिल्कुल देश राहुल नरेंद्र मोदी जी के विकल्प राहुल गांधी है, कौन मना कर रहा है? लेकिन इस देश में जनता वोट करेगी ना सत्ता के खिलाफ, और जनता ही जनार्दन है।
जनता ही वोट कर रही है, मंगल ग्रह से आके कोई वोट थोड़ी कर रहा है।
हाँ, तो जनता को ही हम कहेंगे ना, आपको थोड़ी ना कहेंगे। जनता आने वाले दिनों में, और फिक्र अभी भी कांग्रेस के साथ जुड़ी हुई है, और मुझे भरोसा है, और पूरी कांग्रेस पार्टी इसी कार्यों से लोगों के बीच जाती, चाहे जन जागरण अभियान का कार्यक्रम हो, महंगाई के खिलाफ लड़ाई लड़ने की बात हो, बेरोजगारी के खिलाफ लड़ाई लड़ने की बात, इन सभी मुद्दों को लेकर कांग्रेस पार्टी देश के विभिन्न गांवों में जाएगी और
संबित जी ब्लड प्रेशर के गोली का क्या नाम है?
चलिए ठीक है, वक्त हमें इतने की ही इजाजत देता है।
नरेंद्र मोदी जी के विकल्प राहुल गांधी ही है।
आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
बस एक चीज हमको पूछना है, बाद में नहीं मिलेंगे।
नहीं नहीं नहीं,
ब्लड प्रेशर की
एक लाइन में
सब मिलेंगे, चिंता मत करिए।
गोली कौन सिखाते हैं ये बता दीजिए बस।
नहीं, ब्लड प्रेशर की गोली आप राहुल गांधी को खिलाइएगा, इतना कुछ होने के बाद भी उनका ब्लड प्रेशर बढ़ नहीं रहा है,
ना, अरे नाम तो बता दीजिए, नाम बताइए ना,
अरे राहुल गांधी राहुल गांधी क्यों
इससे खराब परिस्थिति क्या होगी।
अरे नाम बताइए ना।
करते हैं संबित जी?
इन ब्लड प्रेशर की टेल्मा, टेल्मा ट्वेंटी जरा राहुल गांधी को खिलाइएगा,
राहुल गांधी राहुल गांधी मत कीजिए।
ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी एम जी, ट्वेंटी एम जी,
टेल्मा ट्वेंटी राहुल गांधी को खिलाइएगा और शाम को ये भी दीजिएगा, ठीक है?
वो क्या है, वो क्या है,
अभी तो आप बोलते थे, अभी तो आप बोलते थे कि ऐसी बातें नहीं होती।
अरे जनता समझ गई क्या लेंगे शाम को, वो छोड़ दीजिए, जनता समझ गई।
क्या है?
और पुड़िया भी है उनके लिए मेरे पास, मंगा के देंगे।
तो अदानी वाला, अदानी वाला।
वक्त हमें इतने की इजाजत देता है। आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। अब जनता के बीच इन तमाम मुद्दों को लेकर कौन सी पार्टी जाकर अपनी बात को समझा पाती है, ये देखना रहेगा महत्वपूर्ण। लेकिन गर्मागर्म बहस के बीच बहुत सारे सवाल भी उठे जिसका जवाब भी मिला, बहुत सारे सवाल अधूरे रह गए।
अगली बार संबित जी आएंगे ना, अगली बार संबित जी को बुलाइएगा प्लीज,
ठीक है, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। अगले
संबित
बहुत दिनों बाद आए हैं।
एजेंडा के लिए अभी से आमंत्रित कर देती हूँ।
जी चिंता मत करो, नरेंद्र मोदी जी के बराबर लाके राहुल गांधी को खड़ा करो।
धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। ठीक है, धन्यवाद, धन्यवाद।
राष्ट्र या राष्ट्रवाद, समय-समय पर इसकी अवधारणा, इसकी व्यापकता, क्या ये एक दूसरे की पूरक है या फिर नहीं? मौजूदा वक्त में राष्ट्रवाद क्या भिन्न है पहले के मुकाबले, और समय-समय पर क्या सरकारें अपने हिसाब से राष्ट्रवाद को परिवर्तित करती रहती हैं? इसी विषय को लेकर हम आगे बढ़ेंगे। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए डॉक्टर संबित पात्रा, तेज तर्रार नेता, राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, कन्हैया कुमार, कांग्रेस पार्टी के नए नवेले नेता, अपनी वाक्पटुता के लिए जाने जाते हैं। हमारे साथ हार्दिक पटेल मौजूद हैं जो कि कार्यकारी अध्यक्ष हैं कांग्रेस गुजरात के, और साकेत बहुगुणा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से। आप चारों का बहुत स्वागत है इस मंच पर। सबसे पहले डॉक्टर संबित पात्रा, शुरुआत आपसे ही करते हुए, चूंकि मौजूदा सरकार पर बार-बार ये आरोप लगे हैं कि राष्ट्रवाद को अपने हिसाब से ये सरकार परिभाषित करती है, जबरन थोपने की कोशिश करती है लोगों के ऊपर, और इस विषय को लेकर विपक्षियों के निशाने पर भी आप रहते हैं। संबित पात्रा के लिए राष्ट्रवाद की अवधारणा क्या है?
देखिए चित्रा जी, पहले तो आपको नमस्कार, पूरे पैनल को नमस्कार। मैं देख रहा हूँ विक्रम संपत जी बैठे हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे चर्चा हो रही है, राष्ट्रवाद, देश हित। मैं इसको पॉलिटिक्स में तो ले जाऊंगा धीरे धीरे, क्योंकि पॉलिटिक्स तो अल्टीमेटली होना ही है। उससे पहले थोड़ा ब्रॉड पर्सपेक्टिव में डिस्कस करते हैं। देश और राष्ट्र, ये दोनों शब्द पर्यायवाची नहीं है, भिन्न भिन्न है। देश की बाउंड्री होती है, देश की एक अर्थनीति होती है, देश में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, देश का प्रधानमंत्री होता है, देश की अपनी एक छवि होती है, देश का एक आर्मी होता है। दिस इज कंट्री, देश। राष्ट्र एक सोच होता है, उसकी बाउंड्री नहीं होती है। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, गंगा। गंगा को आप अगर देश के नजरिए से देखें तो गंगा एक नदी है, उसकी धाराएं हैं, उसके तट हैं, वो कहीं से उद्गम होती है और कहीं समा जाती है। ये गंगा अगर देश के नजर से देखी जाए तो नदी है, अगर राष्ट्र के नजर से देखा जाए तो गंगा मां है। गंगा एक सोच है, वो जननी है, वो भागीरथी है, वो सिरसरी है, वो गंगा है, वो राष्ट्र है। इसलिए राष्ट्र को बांधा नहीं जा सकता है। राष्ट्र व्यापक है, राष्ट्र बिंदु है किंतु वो सिंधु है, राष्ट्र हिंदू है, राष्ट्र मत है, राष्ट्र व्योम है। इसलिए राष्ट्र को लेकर दो मत कभी नहीं हो सकते हैं। मेरे विचार अच्छे हैं तो मेरे लिए मेरा राष्ट्र मेरी मां है, मेरे विचार में कहीं खोट है तो मेरे लिए मेरा राष्ट्र मां नहीं हो सकता।
राष्ट्रवाद क्या है?
राष्ट्र को मां मानना, राष्ट्र को जननी मानना, राष्ट्र ने मुझे जन्म दिया है और इस कारण से ये जीवन राष्ट्र के चरणों पे समर्पित है। राष्ट्र के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं, राष्ट्र के लिए मैं बलिदान दे सकता हूं, यही राष्ट्रवाद है।
कन्हैया, अब आपके पास आते हुए, बीजेपी के राष्ट्रवाद से आप लोगों को इतनी दिक्कत क्यों है? और इसी से जुड़ा हुआ ये सवाल भी कि लेफ्ट में आप ज्यादा राष्ट्रवादी थे या कांग्रेस पार्टी में आकर वो राष्ट्रवाद और ज्यादा बढ़ गया है?
सबसे पहले चित्रा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आजतक का धन्यवाद कि उन्होंने इस कार्यक्रम के लिए बुलाया है। आपके सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत, बहुत धन्यवाद। आ, मैं समझता हूँ कि आपने दो सवाल पूछे हैं एक सवाल में। पहला सवाल आपने पूछा है कि आपको बीजेपी के राष्ट्रवाद से क्या दिक्कत है। मुझे बीजेपी के राष्ट्रवाद से दिक्कत नहीं है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये देश है, ये राष्ट्र है, जिसको आप नेशन कहिए, कंट्री कहिए, ये आपकी इच्छा है। लेकिन ये जो देश है, ये राष्ट्र है, ये देश के संविधान से चलेगा। संविधान क्या है? संविधान एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। उस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को 1947 के बाद जब देश आज़ाद हुआ तो 1950 में जब संविधान लागू हुआ, और आज देश के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी की जयंती है, आज खुदीराम बोस की जयंती है। आप देखिए कि तमाम अलग-अलग धाराओं के लोग अंग्रेजों से लड़ करके 200 साल की जो गुलामी थी उसको समाप्त कराया, देश आज़ाद हुआ। और संबित जी बोल रहे हैं, संबित जी की पार्टी के एक युवा तेज तर्रार नेता ने कहा कि आज़ादी लीज पर है 99 साल की। तो ये ना आज़ादी को मानते हैं ना देश के संविधान को मानते हैं। तो कोई भी राष्ट्र जिस नियम कानून से चलेगा उसकी जो पुस्तिका है वो इस देश का संविधान है। और इस देश का संविधान कहता है कि इस देश में रहने वाले तमाम जाति और धर्म के लोग इस देश के नागरिक हैं और उनके लिए कुछ कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं, उनका कुछ अधिकार निर्धारित किया गया है।
ठीक है।
हमारा मानना है कि राष्ट्र का नाम लेकर के ये अपना व्यक्तिगत जेब भरते हैं। कैसे?